नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Aman Prayas GK GS पे। जैसा कि फ्रेंड्स, आज है आपका 10 सितंबर और 10 सितंबर को आपका SSC CGL का आपका एग्जाम था, जो कि सभी शिफ्टों का एग्जाम समाप्त हो गया है। सभी शिफ्टों में लगभग आपका पचहत्तर प्रश्न gk gs से पूछे गए थे, उनमें से अधिकतम जितना रियल प्रश्न हो सकते थे वो मुझे मिल गए हैं। तो आज की इस वीडियो में हम उन सभी प्रश्नों को देखेंगे, साथ में उनसे जो इंपॉर्टेंट एक्स्ट्रा फैक्ट्स को भी देखते चलेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं फ्रेंड्स, बिना किसी देरी के, ठीक है। तो आज का जो पहला प्रश्न है वह है, लेकिन उससे पहले आपको चुल मची होगी कि इसका पीडीएफ कहाँ मिलेगा। तो पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, तो आप लोग जाकर इसको ज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक है। पहला जो क्वेश्चन है वह है कि विलायत खां का संबंध है जो कि किस वाद्य यंत्र से है, या आपके शायद आपका सेकंड शिफ्ट में पूछा गया था। तो इसका जो राइट आंसर है वो तो आपका सितार होगा, ठीक है। उस्ताद विलायत खां एक भारतीय शास्त्रीय सितार वादक है जिनका जन्म 28 अगस्त 1928 को होता है और 13 मार्च 2004 को मुंबई में इनका निधन हो जाता है, ठीक है। ये जो आपका क्वेश्चन है विलायत खां का, हमारे द्वारा जो ई बुक जो तैयार किया गया है, जो कि एसएससी परीक्षा को ध्यान में रखते हुए ही तैयार किया गया है, उस टॉपिक Topic Wise वो ई बुक है, ठीक है। उस टॉपिक का पहला प्रश्न ही आपका विलायत खां से संबंधित है, ठीक है। यहाँ पर लिखा गया था कि निम्नलिखित में से कौन सा संगीतकार संगीत वाद्य यंत्र सितार पर अपनी महारत के लिए लोकप्रिय है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर होगा विलायत खां। यहाँ पर हम लोग और सभी वाद्य यंत्र और कलाकारों के नाम से संबंधित देख लेते हैं, जैसा कि नादस्वरम से गोशी वुदू शेख हसन है। संतूर की बात करेंगे तो पंडित शिव कुमार शर्मा है। भजन सुपारी को याद रखना है। कंजीरा जो कि दक्षिण भारत का एक फ्रेम ड्रम है, उससे संबंधित आपके है पुदुकोट्टई दक्षिणामूर्ति पिल्लई है, इनका संबंध आपका मृदंगम से भी है। सरंगी से बात करते हैं तो शकूर खां हैं, आपके पंडित राम नारायण हैं। पंडित राम नारायण की बात करेंगे तो पंद्रह सोलह में Pandit Bhimsen Joshi life time achievement award भी दिया गया है। रमेश मिश्रा जी हैं, सुल्तान खान हैं, उस्ताद उस्ताद बुंदू खां हैं। बांसुरी की बात करते हैं तो हरिप्रसाद चौरसिया है, जिनका जन्म प्रयागराज में होता है, ठीक है। बांसुरी गुरु दो हज़ार तेईस तेरह इनका डॉक्यूमेंट्री है, इन्हीं से संबंधित है। पन्नालाल घोष है, प्रभात शर्मा है, जिनका जन्म असम में हुआ था। तबला से जाकिर हुसैन जी हैं, अल्लाह रखा खां हैं। अल्लाह रखा का उपनाम अब्बा जी है, याद रखना है। उन्नीस सौ अड़सठ में अमेरिकी जैज ड्रमर बड़ी रिच के साथ मिलकर एक संगीत एल्बम है जो कि बनाया था। सबीर खां है, पंडित किशन महाराज है जो कि बनारस घराने से संबंधित है। पंडित ज्ञान प्रकाश घोष है, फयाज खान है, अब्बन मिस्त्री जो कि तबला से ही है। सरोद से बात करते हैं तो अलाउद्दीन खान है, संयुक्त राज्य अमेरिका के प्रतिष्ठित लिंकन सेंटर हॉल में प्रदर्शन के लिए आमंत्रित होने वाले पहले भारतीय थे। अली अकबर खां है, अमजद अली खां है, बुद्धदेव दास गुप्ता है। इसके अलावा आपका सनाई से देखें तो बिस्मिल्लाह खां जी हैं, कृष्ण राम चौधरी हैं, अली अहमद हुसैन हैं। सितार से Pandit Ravishankar, National Orchestra of India के संस्थापक शहीद परवेज खां, बुद्धादित्य मुखर्जी जिन्हें 2022 में राष्ट्रीय कालिदास सम्मान पुरस्कार दिया गया, अनुष्का शंकर जी हैं। इसके अलावा विलायत खां हैं जो कि आज ही सवाल बना था, अनुपम भागवत है, निखिल बनर्जी हैं। वीणा से जिया मोहिदुन डागर है, अयारी श्याम सुंदरम है, एस बालचंद्रन है और आपका दोरा स्वामी अयंगर है। रुद्र वीणा से बात करते हैं तो असद अली खां हैं। मोहन वीणा से पंडित विश्वमोहन भट्ट हैं, ठीक है। उन्नीस सौ चौरानवे में इन्हें ग्रेमी पुरस्कार दिया गया था, ये कल का क्वेश्चन था। इसके अलावा मोहन वीणा के आविष्कारक हैं। वायलिन की बात करेंगे तो सुश्री गोपाल कृष्णन है, श्रीमती एन राजम है, एन आर मुरलीधरन है, एम चंद्रशेखरन है, विष्णु गोविंद जोग है, काला रामानाथ है जो कि मेवाती घराने से संबंध है, लालगुडी जयरामन है। घटम से T H Vinayakram, E M Subramaniam, mridangam से K B Prasad, S B Rajrao, Umayalpuram Sivaraman है, अनंत आर कृष्णन है। मेडोलिन से यू श्रीनिवास को याद रखिएगा, पखावज से तोताराम, मोहन श्याम शर्मा, सुभाष अन्नपूर्णा देवी, ड्रम से शिवमणि और गिटार से ब्रज भूषण भूषण काबरा को। इसके साथ कुछ कर्नाटक संगीत कर्नाटक संगीत से संबंधित गायक को भी याद रखना है, हिंदुस्तानी संगीत से भी याद रखना है, जो कि यहाँ पर आपको नाम दिया गया है। तो इस टॉपिक के वॉइस प्रयास ई बुक से पहला जो टॉपिक था, पहला टॉपिक वन हमने आपको क्लियर कर दिया है, ठीक है। इसी प्रकार इसमें आपको 36 टॉपिक अभी वर्तमान में मिलते हैं, बाकी और टॉपिक ऐड होंगे तो 45 टॉपिक तक आपको ये मिलने वाला है, ठीक है। तो ये आपका हिंदी और अंग्रेजी दोनों में उपलब्ध है। इसमें जो भी टॉप इस टॉप मतलब मान लीजिए एसएससी एग्जाम में जो भी टॉपिक से प्रश्न आते हैं, अगर ये टॉपिक इसमें है तो ये प्रश्न आपके इसी ई बुक से देखने को मिलेंगे, ठीक है। जैसा कि कल आपका आज पंडित रविशंकर के बारे में भी आया था, जो कि उन्नीस सौ निन्यानवे में इन्हें भारत रत्न दिया गया था। कल लता मंगेशकर के बारे में आया था, ठीक है। तो इस ई बुक को अगर आप लेना चाहते हैं तो इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, साथ में व्हाट्सएप नंबर आपको यहाँ पर दिख रहा होगा, तो व्हाट्सएप नंबर पर संपर्क करके आप इस ई बुक को प्राप्त कर सकते हैं, ठीक है। प्राइस वगैरह जो भी होगी वो दोस्तों आपको वहीं पर बताया जाएगा। बाकी हम लोग बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बंगा विभूषण सम्मान किस राज्य सरकार के द्वारा दिया जाता है? तो बंगा विभूषण पुरस्कार पश्चिम बंगाल राज्य सरकार के द्वारा दिया जाता है। यह सम्मान राज्य सरकार के द्वारा अलग अलग क्षेत्रों में लोगों की सेवाएं के लिए दिया जाता है। इसके अलावा बंगा रत्न को याद रखिएगा, बंगा भूषण सम्मान भी दिया जाता है। अगला है कौन सा शास्त्रीय नृत्य लस्य शैली पर आधारित है? तो इसका राइट आंसर आपका मोहिनीअट्टम होगा। ये भी प्रश्न आपको इस बुक में मिल जाएगा, अगर नहीं आपको विश्वास है तो यहाँ पर हम लोग एक बार चल के देख भी लेते हैं कि आखिरकार ये लस्य शैली पर आधारित जो आपका था इसमें ई बुक में है कि नहीं। तो ये आपको Topic Wise टू में देखने को मिलेगा। जब आप मोहिनीअट्टम के कॉलम में जाइएगा, जो कि केरल का एक शास्त्रीय नृत्य है, तो यहाँ पर आपको एक पॉइंट दिया रहेगा कि मोहिनीअट्टम नाट्य शास्त्र की शैली लस्य शैली पर आधारित है, ठीक है। तो ये भी दोस्तों आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है। इसके अलावा मोहिनीअट्टम आपका केरल का शास्त्रीय नृत्य है, इसको भी याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जब किसी बैंक में संपत्तियाँ यानी कि असिस्ट देनदारी यानी कि लाइबिलिटी से अधिक होती है तो उसे क्या कहा जाता है? तो उसे आपका रिजर्व कहा जाता है। जब किसी बैंक में संपत्तियाँ अशिष्ट देनदारी लाइबिलिटी से अधिक होती है तो उसे रिजर्व कहा जाता है, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 1913 में साहित्य में नोबेल पुरस्कार जीतने वाले पहले भारतीय नागरिक का नाम बताना था, तो रविन्द्रनाथ टैगोर हैं, जो कि जन गण मन के रचयिता भी हैं। इनके अलावा नोबेल पुरस्कार से सम्मानित कुछ गिने चुने ही लोग हैं, जिसको भी हम लोग देख लेते हैं, जहाँ से आपके एग्जाम में प्रश्न आते हैं। तो रविन्द्रनाथ टैगोर तो आपका 1913 में साहित्य के क्षेत्र में गीतांजलि के लिए दिया गया था, जो कि पहले भारतीय थे। चंद्रशेखर वेंकटरमन 1930 में भौतिकी के क्षेत्र में इन्हें दिया गया। हरगोविंद खुराना को उन्नीस सौ अड़सठ में चिकित्सा के क्षेत्र में दिया गया। मदर टेरेसा को 1979 में शांति के क्षेत्र में, सुब्रमण्यम चंद्रशेखर को 1983 में भौतिकी के क्षेत्र में, अमर्त्य सेन को 1998 में अर्थशास्त्र के क्षेत्र में, वेंकट रमन रामकृष्णन को 2009 में रसायन विज्ञान के क्षेत्र में, कैलाश सत्यार्थी को 2014 में शांति के क्षेत्र में, अभिजीत बनर्जी को 2019 में अर्थशास्त्र के क्षेत्र में है जो कि दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है वह है कि महाबलीपुरम किस काल में मंदिर वास्तुकला का एक प्रमुख केंद्र था? तो इसका राइट आंसर आपका पल्लव राजवंश होगा। ठीक है, महाबलीपुरम जिसे मामलापुरम भी कहा जाता है, सातवीं और आठवीं शताब्दी के दौरान पल्लव राजाओं के शासनकाल में मंदिर वास्तुकला का एक प्रमुख केंद्र था। इस समय के दौरान महाबलीपुरम में कई भव्य मंदिर, रॉकेट गुफाएं हैं जो द्रविड़ वास्तुकला का उत्कृष्ट उदाहरण है। ठीक है, जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वह है कि भारतीय संविधान में गणतंत्र की अवधारणा निम्नलिखित में से किस देश के संविधान से लिया गया है? तो गणतंत्र की अवधारणा की बात करेंगे तो फ्रांस इसका आपका राइट आंसर होगा। गणतंत्र शब्द सरकार के उस रूप को संदर्भित करता है जहां राज्य प्रमुख का कोई राजा नहीं बल्कि राष्ट्रपति या अन्य निर्वाचित अधिकारी होता है। ठीक है, भारत ने 26 जनवरी 1950 को अपने संविधान में गणतंत्र की अवधारणा को अपनाया था और जब यह एक संप्रभु लोकतांत्रिक गणराज्य बन गया था। ठीक है, भारतीय संविधान में बहुत सारी विशेषताएं हैं जो कि अलग-अलग देशों से उधार ली गई हैं। उसको एक बार हम लोग नज़र डालें तो ब्रिटेन के संविधान से आपका संसदीय सरकार, कानून का शासन, विधायी प्रक्रिया, एकल नागरिकता, कैबिनेट प्रणाली, विशेषाधिकार रिट, संसदीय विशेषाधिकार, ड्यू सदनवाद, ये सभी आपके ब्रिटेन से लिया गया है। संयुक्त राज्य अमेरिका की बात करते हैं तो मौलिक अधिकार, न्यायिक समीक्षा, राष्ट्रपति पर महाभियोग, स्वतंत्र न्यायपालिका, इसके अलावा संविधान की प्रस्तावना आपका यूएसए से लिया गया है। आयरलैंड से बात करते हैं तो राज्य की नीति निर्देशक सिद्धांत, राष्ट्रपति के चुनाव की विधि, राष्ट्रपति के द्वारा राष्ट्रसभा के लिए सदस्यों का नामांकन आयरलैंड के संविधान से। कनाडा की बात करते हैं तो संघीय प्रणाली, अवशिष्ट शक्तियाँ केंद्र के पास होगी, केंद्र द्वारा राज्यों के राज्यपाल की नियुक्ति, सर्वोच्च न्यायालय का सलाहकार क्षेत्राधिकार, ये सभी कनाडा के संविधान से। ऑस्ट्रेलिया के संविधान से समवर्ती सूची की अवधारणा, दोनों सदन की संयुक्त बैठक, व्यापार वाणिज्य की स्वतंत्रता ऑस्ट्रेलिया के संविधान से। साथ में ऑस्ट्रेलिया के संविधान से आपका जो प्रस्तावना का जो भाषा है वो भी लिया गया है, तो इसको भी आप एक्स्ट्रा याद रखिएगा। प्रस्तावना यूएसए से लिया गया, लेकिन प्रस्तावना का भाषा आपका ऑस्ट्रेलिया से लिया गया है। यूएसएसआर जो कि अब रूस हो गया है, वहाँ से मौलिक कर्तव्य प्रस्तावना में सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय के आदर्शों का पालन लिया गया है। फ्रांस से आपका गण राज की अवधारणा, स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व का आदर्श। जर्मनी के संविधान से आपातकाल के दौरान जो मौलिक अधिकार का जो निलंबन होता है वो आपका जर्मनी के संविधान से लिया गया है।
इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दुनिया की सबसे चौड़ी नदी कौन सी है? चौड़ी बेसिन वाली नदी, तो इसका राइट आंसर आपका अमेजन होगा। अगर भारत का सबसे चौड़ी नदी पूछता तो ब्रह्मपुत्र नदी होता, ठीक है। तो दुनिया की सबसे चौड़ी नदी अमेजन नदी है। अमेजन नदी का जल बहाव बहुत विशाल है और यह नदी अपने चौड़े पाट के लिए जानी जाती है। अमेजन नदी का बेसिन क्षेत्र भी दुनिया का सबसे बड़ा नदी बेसिन है, जो लगभग सात मिलियन वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। अगला है कि पिछले पंद्रह सालों में, पंद्रह वर्षों में राज्य की बेरोजगारी दर सबसे कम रही है किस राज्य की? तो इसका राइट आंसर आपका छत्तीसगढ़ होगा। पिछले पंद्रह वर्षों में छत्तीसगढ़ राज्य में बेरोजगारी दर सबसे कम रही है। यह राज्य लगातार कम बेरोजगारी दर बनाए रखने में सफल रहा है, जो इसे भारत के अन्य राज्यों की तुलना में एक महत्वपूर्ण स्थान रखता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया कि झारखंड और छत्तीसगढ़ में भूस्खलन के कारण क्या है, जैसे कि उसका कारण आपको बताना था। तो भूस्खलन का कारण की बात करेंगे तो आपके ऑप्शन में जो दिया गया था वो दोस्तों आपका दिया गया था खनन गतिविधियाँ, ठीक है। तो इसका राइट आंसर खनन गतिविधियाँ होगा। खनन गतिविधियों से इन राज्यों में भूस्खलन होता है, क्योंकि इससे भूमि की जो संरचना है वो आपका प्रभावित होता है, ठीक है। तो इसको भी याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो पूछा गया फ्रेंड्स, वो आपसे पूछा गया है कि भारत की राष्ट्रीय खेल विश्वविद्यालय यानी कि नेशनल स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी कहाँ पर स्थित है? तो इसका राइट आंसर आपका मणिपुर होगा, ठीक है। मणिपुर में ये स्थित है। भारत का राष्ट्रीय खेल विश्वविद्यालय मणिपुर के राज्य के इम्फाल में यह विश्वविद्यालय खेल शिक्षा अनुसंधान के क्षेत्र में विशेष रूप से समर्पित है, ठीक है। तो इसको भी याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया एमजी संगीत पुरस्कार किस राज्य के द्वारा दिया जाता है? तो एमजी संगीत पुरस्कार की बात करेंगे तो यह हर साल कर्नाटक राज्य के द्वारा दिया जाता है। यह पुरस्कार कर्नाटक सरकार के द्वारा संगीत के क्षेत्र में उत्कृष्ट योगदान के लिए प्रदान किया जाता है, ठीक है। तो इसको भी याद रखना है। नेक्स्ट आपका रेडॉक्स अभिक्रिया का डेफिनेशन पूछा था। तो रेडॉक्स अभिक्रिया ऐसी अभिक्रिया है जिसमें ऑक्सीकरण और अपचयन अभिक्रिया एक साथ हो रही है, उसे हम लोग रेडॉक्स अभिक्रिया कहते हैं। अगला है कि भारतीय हॉकी महासंघ का स्थापना कब हुआ? तो भारतीय हॉकी महासंघ की बात करते हैं तो इसका स्थापना 1925 में होता है, इंडियन हॉकी फेडरेशन का। यह संगठन भारत में हॉकी के विकास प्रबंधन के लिए जिम्मेदार था और इसके तहत भारतीय हॉकी टीम के हॉकी टीम ने कई महत्वपूर्ण उपलब्धियां भी हासिल की है। इसके अलावा भारतीय हॉकी महासंघ की स्थापना उन्नीस सौ पचासी, उन्नीस सौ पच्चीस में होता है। इसके अलावा उन्नीस सौ अट्ठाईस के एम्स्टर्डम ओलंपिक में भारतीय हॉकी जो टीम है अपना पहला स्वर्ण पदक जीतती है। इसके बाद उन्नीस सौ अट्ठाईस से लेकर उन्नीस सौ छप्पन तक भारतीय हॉकी टीम ने लगातार छः ओलंपिक स्वर्ण पदक है जो कि जीता है। इस अवधि को भारतीय हॉकी का स्वर्ण युग कहा जाता है। इसके अलावा भारतीय हॉकी टीम है अब तक एक बार हॉकी विश्व कप जीता है। उन्नीस सौ पचहत्तर में कुआलालंपुर में यह आयोजित हुआ था।
नेक्स्ट आपका है संघ केन पर्व जो है अरुणाचल प्रदेश में मनाया जाता है, तो पूछा गया था किस जनजाति के द्वारा, ठीक है, तो इसका राइट आंसर होगा खामटिस जनजाति के द्वारा है जो कि मनाया जाता है। संघ केन पर्व अरुणाचल प्रदेश के लोहित जिले की खामटी जनजाति के द्वारा मनाया जाता है। यह एक बौद्ध पर्व है जिसमें भगवान बुद्ध की मूर्ति का स्नान समारोह किया जाता है और मानवता के कल्याण के लिए प्रार्थना की जाती है। अगला है द डिस्कवरी ऑफ इंडिया पुस्तक के लेखक कौन है। हालांकि आपसे चार ऑप्शन दिए गए थे, पूछा गया था कि इनमें से कौन सा बुक एंड ऑथर का जो मिलान है वो आपका गलत है, ठीक है, ठीक है। तो डिस्कवरी ऑफ इंडिया के आगे आपका सुभाष चंद्र बोस का था जो कि आपका गलत था। डिस्कवरी ऑफ इंडिया जो पुस्तक है जवाहरलाल नेहरू के द्वारा लिखा गया है। जवाहरलाल नेहरू भारत के पहले प्रधानमंत्री थे। इसके अलावा जवाहरलाल नेहरू के अन्य पुस्तकों की बात करते हैं तो पिता के पुत्री के नाम पत्र भी इनके द्वारा लिखा गया है। विश्व इतिहास की झलकियाँ, एक आत्मकथा, towards freedom, bunch of old letters, ये सभी आपके जवाहरलाल नेहरू के द्वारा लिखा गया है, ठीक है। तो ये पूछा गया। इसके अलावा भी और क्वेश्चन पूछे गए, जैसा कि एक क्वेश्चन पूछा गया चंद्रगुप्त जो है, चंद्रगुप्त का जो विवाह है, चंद्रगुप्त का जो विवाह है वो आपका किस वंश के राजा की बेटी से हुआ था, ठीक है। तो चंद्रगुप्त का विवाह की बात करते हैं तो चंद्रगुप्त का जो विवाह है वो आपका सेल्यूकस, सेल्यूकस निकेटर, सेल्यूकस जो प्रथम निकेटर था उसकी बेटी से हुआ था, ठीक है। ये एक आपका राजनीतिक संधि था, ठीक है, जो कि मौर्य साम्राज्य और सेल्यूकस साम्राज्यों के बीच हुआ था, ठीक है। तो ये पूछा गया था, तो सेल्यूकस निकेटर के बेटी से हुआ था, ठीक है, ये पूछा गया। तो वह है कि निम्नलिखित में से किस राजवंश के शासक गौतमी पुत्र सतकर्णी थे, ठीक है। तो बात करेंगे गौतमी पुत्र सतकर्णी का, तो ये दोस्तों आपका सातवाहन वंश का आपका शासक था, तो इसका राइट आंसर आपका सातवाहन होगा, ठीक है। सातवाहन वंश की बात करते हैं तो इसका स्थापना जो है वो आपका सिमुक के द्वारा किया जाता है, ठीक है, सिमुक को याद रखिएगा। इसके अलावा गौतमीपुत्र सतकर्णी था वो आपका सातवाहन वंश का तीसवां शासक था, इस बात को भी याद रखना है। इसके अलावा सातवाहन वंश की राजधानी के बारे में भी आपसे प्रश्न पूछा जाता है, तो सातवाहन वंश का जो राजधानी है और महाराष्ट्र में औरंगाबाद के निकट प्रतिष्ठान जो कि आधुनिक पैठण के नाम से जाना जाता है वहाँ था। इसके अलावा सातवाहन वंश के बाद यानी सातवाहन राजाओं के बाद इक्ष्वाकु राजवंश का शासन है जो कि वहाँ पर हुआ था, ठीक है, तो इस बात को भी याद रखना है। अगला है ओलंपिक खेलों की शुरुआत है जो कि आपका कब हुआ था, ठीक है। तो ओलंपिक खेलों की शुरुआत की बात करेंगे तो ये दोस्तों आपका अठारह सौ छियानवे में होता है। ये दोस्तों आपका कहाँ होता है, ग्रीस में, ठीक है। ग्रीस की राजधानी थी आपका एथेंस, वहीं पर आपका ओलंपिक पहला जो खेल है वहाँ पर खेला जाता है। लेकिन एक दो बच्चों का कहना था कि आपका ओलंपिक खेल नहीं आया था, आपका आया था कि अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति यानी कि आईओसी का स्थापना है जो कि कब हुआ था, तो आईओसी की स्थापना की अगर हम लोग बात करेंगे तो इसका स्थापना आपका अठारह सौ चौरानवे में हुआ था, इस बात को याद रखिएगा। तेईस जून अठारह सौ छियानवे चौरानवे को पियर पियरे डे कार्बोटिन के द्वारा किया गया था, ठीक है। अगर आपसे पूछेगा कहाँ पर किया गया था तो ये दोस्तों आपका पेरिस में हुआ था, ठीक है। पेरिस में इसका स्थापना होता है। इसका जो मुख्यालय है स्विट्जरलैंड के लॉजेन में स्थित है, इस बात को भी याद रखना है। ये जो आधुनिक ओलंपिक खेल है अठारह सौ छियानवे में शुरू होता है, लेकिन जो प्राचीन ओलंपिक खेल था वो दोस्तों आपका सात सौ छिहत्तर बीसी में यानी कि ईसा पूर्व में ग्रीस के ओलंपिया शहर में होता है, ठीक है। इस बात को भी याद रखना है। इसके अलावा भारत ने पहली बार ओलंपिक खेलों में भाग कब लिया था, तो ये आपका सन उन्नीस सौ में भारत ने पहली बार भाग लिया था, ठीक है। इस बात को भी याद रखना है। अगला है कि विकेट कीपर जो शब्द है वो आपका किस खेल से संबंधित है, तो विकेट कीपर शब्द की बात करेंगे तो ये दोस्तों आपका क्रिकेट से संबंधित है, ठीक है। ये जो आपका प्रश्न है ये दोस्तों हमने जो आपका ई बुक जो तैयार किया है Topic Wise, ठीक है, जिसमें अभी वर्तमान में आपका थर्टी सिक्स टॉपिक है, उसमें से ही एक टॉपिक था खेलों खेल से संबंधित शब्दों की सूची, उसी आपका उसी में भी उसमें ही आपका दोस्तों जो विकेट कीपर था उसका भी नाम है जो कि दिया गया था, जो कि आज आपके प्रश्न के रूप में तब्दील हुआ है, ठीक है। तो विकेट कीपर शब्द आपका क्रिकेट से ही संबंधित है। इसके अलावा क्रिकेट में उपयोग किए जाने वाले शब्दों की बात करते हैं तो maiden over, follow on, rubber, aces, catch, bowl, stump out, run out, L B W, hit wicket, not out, no ball, wide. इसके अलावा डेड बॉल हो गया, ओवर थ्रो हो गया, ठीक है, बाय हो गया, लेग हो गया, cover, cover drive, late cut, ठीक है। ये सारी चीज़ें जो हैं, ये सारी जो silly point, mid wicket, mid on, ये सभी जो वर्ड हैं आपका क्रिकेट से संबंधित है, ठीक है। आप लोग इसके उससे पीडीएफ के पीडीएफ जब आपको मिलेगा रात को तो वहाँ से भी आप लोग पढ़ सकते हैं। बाकी अन्य खेलों से संबंधित अन्य शब्दों की सूची के बारे में जानना चाहते हैं तो इसके लिए आपको ई बुक है जो कि बाय करना होगा। कैसे आप लोग बाय कर सकते हैं उसके बारे में भी हम लोग बात करेंगे अभी, पहले हम लोग क्वेश्चन को देख लेते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हुआ है कि मौलिक कर्तव्य है जो कि भारत के संविधान के किस अनुच्छेद में निहित है, ठीक है। तो मौलिक कर्तव्य की बात करेंगे तो ये आपका अनुच्छेद इक्यावन ए में निहित है। ये भी जो आपका प्रश्न है आपका ई बुक में एक टॉपिक ही मौलिक कर्तव्य से संबंधित दिया गया था, जहाँ पर आपको मौलिक कर्तव्य से सारे तथ्य दिए गए थे। ग्यारह जो मौलिक कर्तव्य है उसके बारे में भी यहाँ पर बताया गया था। सारी चीज़ें आपको ई बुक में मिल जाएगी। जो भी लोग ई बुक बाय किए होंगे वो लोग पढ़े होंगे, वो लोग भली बात जानते होंगे। जो लोग नहीं पढ़े हैं आप लोग भी बाय करके पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो मौलिक कर्तव्य अनुच्छेद इक्यावन ए में है। मौलिक कर्तव्य मूल संविधान में कोई भी अनुसूची नहीं था। इसे बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा भारतीय संविधान में जोड़ा गया था। जब ये जोड़ा गया था उसमें आपका दस मौलिक कर्तव्य हुआ करता था, ठीक है। किसके समिति की सिफारिश पर? स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश पर। एक बार प्रश्न आपका ये भी बना कि सरदार जो स्वर्ण सिंह समिति समिति ने कितने मौलिक कर्तव्य को जोड़े जोड़ने की सुझाव दिया था, तो इन्होंने आठ मौलिक कर्तव्य को जोड़े जाने का सुझाव दिया था, लेकिन ओवरऑल आपका दस मौलिक कर्तव्य ऐड हुआ था। भाग चार ए में वर्णित है, अनुच्छेद इक्यावन ए में है। प्रारंभ में केवल दस मौलिक कर्तव्य था, और जो एक मौलिक कर्तव्य है वो आपका एटी सिक्सवां संविधान संशोधन दो हज़ार दो के बाद है जो कि आपका दो दो में जोड़ा गया था, ठीक है। तो वर्तमान में आपका ग्यारह मौलिक कर्तव्य है। बाकी कौन कौन से ग्यारह मौलिक कर्तव्य है आप लोग यहाँ भी देख सकते हैं। बाकी ई बुक आप लोग बाय किए होंगे तो वहाँ भी आपको ये मिल जाएगा, ठीक है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है वह है कि भारतीय संविधान का अनुच्छेद 40 है जो कि आपका किससे संबंधित है। तो अनुच्छेद 40 की बात करेंगे तो ये दोस्तों आपका ग्राम पंचायत से संबंधित है, ठीक है। ये जो प्रश्न है हमने आपको आज जो फर्स्ट शिफ्ट में डीपीएसपी से संबंधित जो सब डीपीएसपी से संबंधित जो प्रश्न आया था उसमें भी हमने आपको भली बात ही बताया था कि अनुच्छेद 40 को भी इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखना है, आपके प्रश्न आएंगे। और देखिए आज ही सेकेंड शिफ्ट में आपको ये देखने को मिला है। तो अनुच्छेद 40 आपका ग्राम पंचायत के संगठन से संबंधित है। इसके अलावा कुछ और इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट तो सब है लेकिन इंपॉर्टेंट में भी इंपॉर्टेंट अनुच्छेद को याद रखना है, जैसे अनुच्छेद तैंतालीस बी को याद रखना है, सहकारी समिति के संवर्धन से संबंधित है। अनुच्छेद उनचालीस ए को याद रखना है, समाज के गरीब कमजोर वर्गों को मुफ्त कानूनी सहायता प्रदान करता है, सभी के लिए न्याय सुनिश्चित करता है। अनुच्छेद अड़तालीस ए को याद रखना है, राज्य पर्यावरण की रक्षा, सुधार और देश के वनों और वन जीवों की रक्षा करने का प्रयास करता है, ठीक है। तो इन सभी को याद रखना है। अगला है कि सुप्रीम कोर्ट कौन सी आर्टिकल में आता है। तो सुप्रीम कोर्ट की बात करेंगे तो आर्टिकल अनुच्छेद एक सौ चौबीस के अंतर्गत है, जो कि सुप्रीम कोर्ट का गठन है जो कि किया जाता है, ठीक है। तो भारतीय संविधान के भाग पाँच में अनुच्छेद 124 से लेकर अनुच्छेद एक सौ सैंतालीस तक इस न्यायालय के गठन, शक्तियों और न्याय प्रक्रिया का उल्लेख किया गया है। वर्तमान में बात करेंगे तो सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीशों मुख्य न्यायाधीश सहित आपके चौंतीस न्यायाधीश हैं। वर्तमान में डी वाई चंद्रचूड़ जो हैं आपके सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश हैं, ठीक है। भारत का जो सुप्रीम कोर्ट है 26 जनवरी 1950 को अस्तित्व में आया था, उद्घाटन उसका अट्ठाईस अट्ठाईस जनवरी 1950 को हुआ था। 124 से लेकर एक सौ सैंतालीस तक का अनुच्छेद आपका सुप्रीम कोर्ट से संबंधित है, जिसमें अनुच्छेद 124 उच्चतम न्यायालय की स्थापना और गठन से है, 125 न्यायाधीशों के वेतन से है, अनुच्छेद 126 कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीशों की नियुक्ति से है, अनुच्छेद 127 तदर्थ न्यायाधीशों की नियुक्ति से है। इसके अलावा अनुच्छेद 128 सुप्रीम कोर्ट की बैठकों में सेवानिवृत्त न्यायाधीशों की उपस्थिति से है, ठीक है। अनुच्छेद एक सौ उनतीस अभिलेखीय न्यायालय के रूप में उस अभिलेखीय न्यायालय के रूप में सुप्रीम कोर्ट कार्य करता है, उसके बारे में बताया गया है। उसी प्रकार तीस इकतीस बत्तीस सभी को एक बार आप लोगों को पढ़ लेना है। बाकी जो जो इम्पोर्टेंट है वो आपका उनतीस हो गया, सत्ताईस हो गया, छब्बीस हो गया, ये सभी आपके लिए इम्पोर्टेंट है। तो बाकी एक बार आप लोग रीडिंग डाल दीजिएगा, ठीक है। पीडीएफ में आपको ये मिल जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन इंडिया द इंडियन स्ट्रगल 1920 से 34 पुस्तक के लेखक है। ये भी जो प्रश्न है आपका जो बुक का जो आपका ये बुक का जो आपका टॉपिक है उसमें आपको ये देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो ये आपका सुभाष चंद्र बोस इसका राइट आंसर होगा। महान भारतीय संघर्ष 1920 से 42 या 34 भारतीय राष्ट्रवादी नेता सुभाष चंद्र बोस के द्वारा लिखित दो भागों वाली पुस्तक है, तो इसको याद रखना है। नेक्स्ट है कि भारत में कितने उच्च न्यायालय हैं। तो भारत में उच्च न्यायालयों की बात करेंगे तो वर्तमान में 25 है, ठीक है। ये जो आपका है जो अभी आपके सेकेंड में देखने को मिला था, इसके बारे में हमने कल है जो कि जिक्र किया था और आपको ये पीडीएफ भी आपको प्रोवाइड कराया था। ये कल का ही पीडीएफ है, जहाँ पर आप लोग यहाँ पर साफ साफ देख सकते हैं कि वर्तमान में भारत में 25 हाई कोर्ट हैं, इनमें से 6 हाई कोर्ट एक से अधिक राज्य केंद्र शासित प्रदेशों पर अधिकार क्षेत्र रखता है, ठीक है। तो जो भी पीडीएफ आप लोग को डेली बेसिस पर मिलता है उसको भी अगर आप लोग पढ़ लेते हैं तो दो चार प्रश्न बनाकर आ ही सकते हैं, ठीक है। तो वर्तमान में पच्चीस उच्च न्यायालय है, जिसमें से छः से एक छः है जो कि एक से अधिक राज्यों और संघ शासित प्रदेशों पर नियंत्रण रखता है। वो छः कौन कौन सा है उसको वो भी इंपॉर्टेंट है। तो एक आपका है बॉम्बे उच्च न्यायालय, जिसका अधिकार क्षेत्र महाराष्ट्र, दादर नगर हवेली, दमन दीव और गोवा पर है। कोलकाता उच्च न्यायालय, इसका अधिकार क्षेत्र क्षेत्राधिकार पश्चिम बंगाल, अंडमान निकोबार द्वीप समूह पर है। मद्रास उच्च न्यायालय तमिलनाडु और पुडुचेरी पर है। गुवाहाटी की बात करेंगे तो असम, नागालैंड, मिजोरम और अरुणाचल प्रदेश है। केरल उच्च न्यायालय का अधिकार क्षेत्र केरल और लक्षद्वीप द्वीप समूह पर है। पंजाब हरियाणा उच्च न्यायालय पंजाब हरियाणा और चंडीगढ़ पर है। कलकत्ता उच्च न्यायालय सबसे पुराना उच्च न्यायालय है, कल प्रश्न बना था, स्थापना अठारह सौ बासठ में होता। सबसे ज़्यादा न्यायाधीशों की संख्या वाला उच्च न्यायालय इलाहाबाद उच्च न्यायालय है, यहाँ पर न्यायाधीश की संख्या एक सौ साठ है, ठीक है, इसको भी याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में किस राज्य ने सबसे पहले स्कूली बच्चों के लिए मध्याह्न भोजन शुरू किया था? तो इसका राइट आंसर आपका तमिलनाडु होगा। भारत में स्कूली बच्चों के लिए मध्याह्न भोजन योजना सबसे पहले तमिलनाडु राज्य ने शुरू किया था। योजना उन्नीस सौ छप्पन में तत्कालीन मुख्यमंत्री के कामराज के द्वारा शुरू किया गया। इसका उद्देश्य स्कूल स्कूल छोड़ने की दर को कम करना था और विद्यालय नामांकन में वृद्धि करना था। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया कि प्रसिद्ध सितार वादक पंडित रविशंकर को किस वर्ष भारत रत्न से सम्मानित किया गया था? तो इसका राइट आंसर आपका उन्नीस सौ निन्यानवे होगा। ये भी प्रश्न आपके जो ई बुक है, प्रयास ई बुक, वहाँ पर साफ साफ भारत रत्न प्राप्तकर्ता के कॉलम में आपको मिल जाएगा कि पंडित रविशंकर को उन्नीस सौ निन्यानवे में भारत रत्न से सम्मानित किया गया था, जो कि एक सितार वादक थे। कल आपका लता मंगेशकर के बारे में पूछा गया था, तो कल का भी आपको यहाँ पर मिल जाएगा कि लता मंगेशकर को दो हज़ार एक में बिस्मिल्लाह खां के साथ भारत रत्न अवार्ड है जो कि दिया गया था, ठीक है। अब हम लोग बात कर लेते हैं कि आप इस ई बुक को कैसे प्राप्त कर सकते हैं और ई बुक में क्या-क्या है, ठीक है। तो देखिए ई बुक की बात करते हैं तो इसमें आपको 35 टॉपिक्स मिलते हैं। ऐसे तो एक और टॉपिक अभी ऐड हुआ है बुक, बुक एंड ऑथर का, वो भी टॉपिक आपको यहाँ पर मिल जाएगा, यानी कि ओवरऑल 36 टॉपिक मिलते हैं, ठीक है। इस ई बुक में आपको Topic Wise कवरेज दिया गया है, टी सी एस आस्क क्वेश्चन को शामिल किया गया है, एक्सपेक्टेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को शामिल किया गया है। लैंग्वेज की बात करेंगे तो हिंदी इंग्लिश दोनों में ये आपके लिए उपलब्ध है, ठीक है। अगर साथ में अभी हाल ही में जो सी एच एस एल एग्जाम हुआ है दो चौबीस में, उसमें पूछे गए पाँच सौ नहीं, लगभग अभी लगभग सारे शिफ्टों का सारे शिफ्टों का आंसर की से अपडेट हो गया है। तो लगभग आपका नौ सौ प्रश्नों का पीडीएफ और ई बुक दोनों लेना चाहते हैं तो आप दोनों ले सकते हैं, दोनों पढ़ लेते हैं तो एक अच्छा स्कोर आप लोग जी के जी एस में कर पाते हैं किसी भी एग्जाम में, क्योंकि ये अभी हाल ही में एग्जाम आपका समाप्त हुआ है तो यहाँ से प्रश्न आने की संभावना है और आते भी हैं, ठीक है। इन दोनों में से कोई एक लेना चाहते हैं तो इसका प्राइस आपको फोर्टी नाइन रुपये पड़ेगा। इसके अलावा अगर ये दोनों लेना चाहते हैं तो इसका प्राइस आपको सेवेंटी फाइव रुपये पड़ेगा, ठीक है। इन दोनों को बाय करने का जो लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, कमेंट सेक्शन में पिन क्या वो मिलेगा। अगर बाय चांस वहाँ नहीं रहता है तो आपको यहाँ पर व्हाट्सएप नंबर लिख दे रहे हैं, यहाँ से भी आप लोग बाय कर सकते हैं व्हाट्सएप नंबर पे संपर्क करके, ठीक है। Nine nine seven three seven four one triple six एक व्हाट्सएप नंबर है। दूसरा व्हाट्सएप नंबर है six two nine nine zero six eight one five nine, ठीक है। दोनों का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। अगर बाय चांस नहीं होता है तो आप लोग इन व्हाट्सएप नंबर पर संपर्क करके इस ई बुक को ले सकते हैं, जहाँ से प्रश्न आपके एग्जाम में आ रहे हैं। कुछ का सैंपल हमने आपके साथ साझा किया है जो इस समय मिल पाया है। बाकी और भी बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर हैं जो कि समय नहीं समय नहीं था तो उसको हम खोज नहीं पाए हैं। बाकी उसको भी हम टेलीग्राम चैनल पे आपके साथ साझा करेंगे। उससे पहले हम लोग और भी प्रश्नों को देख लेते हैं, ठीक है। तो पंडित रविशंकर को उन्नीस सौ निन्यानवे में भारत से सम्मानित किया गया था, ठीक है। इसके अलावा उन्नीस सौ अंठानवे में एम एस सुब्बलक्ष्मी को शामिल किया गया, ए, ए, सम्मानित किया गया था। एम एस सुब्बलक्ष्मी जो है भारत से सम्मानित आपकी प्रथम संगीतकार थी, इसको भी याद रखना है। इसके अलावा पंडित भीमसेन जोशी को दो हज़ार नौ में, भूपेन हजारिका को दो हज़ार उन्नीस में, बिस्मिल्लाह खां को दो हज़ार एक में, लता मंगेशकर को दो हज़ार एक में, ठीक है। तो इन सभी को भी याद रखना है। अगला है कौन सी नदी भारत पाकिस्तान की सीमा बनाती है? तो इसका राइट आंसर आपका होगा रावी। रावी नदी भारत और पाकिस्तान की पाकिस्तान को अलग करती है। यह सिंधु नदी की पांच सहायक नदियों में से एक है। यह हिमालय में हिमाचल प्रदेश में निकलती है और रावी नदी का पानी पाकिस्तान की सिंधु नदी के माध्यम से अरब सागर, हिंद महासागर में बहता है। अगला है कि I S S F world championship दो तेईस में भारत ने कितने मेडल है जो कि जीते हैं, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो दोस्तों आपका चौदह पदक होगा। I S S world championship दो तेईस में भारत ने कुल चौदह मेडल जीते हैं, जिसमें से आपका छः गोल्ड था और आठ आपका ब्रॉन्ज था, ठीक है। तो छः, आठ, दो, दस और चार, चौदह, ठीक है। अगला है कि ठंडे खून वाले जानवर की पहचान करना था, तो सांप आपका ठंडा खून का है, लेकिन सांप आपका ऑप्शन में नहीं होगा। जो भी होगा आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइएगा। बाकी ठंडा खून किसका होता है, तो वो जानवर जो अपने शरीर में आंतरिक तापमान को नियंत्रित नहीं कर सकते हैं उन्हें ठंडे खून वाला जानवर के रूप में जाना जाता है। एग्जाम्पल में मछली हो गया, सरीसृप हो गया, उभयचर हो गया, ये सभी ठंडे खून वाले जानवर हैं। गर्म खून वाले जानवर वो जानवर हैं जो शरीर के तापमान को अपने दम पर नियंत्रित कर सकते हैं, जैसे पक्षी हो गया, स्तनधारी हो गया, कुत्ते हो गया, ठीक है, आदि गर्म खून वाले जानवर के कुछ उदाहरण हैं। नेक्स्ट आपका है स्त्री पुरुष तुलना नामक जो पुस्तक है उसको लिखा किसने है, जो कि पुरुष और महिलाओं के बीच सामाजिक मतभेदों की आलोचना पर आधारित है, तो ताराबाई शिंदे के द्वारा ये लिखा गया है। अठारह सौ बिरासी में मराठी में यह प्रकाशित हुआ था। अगला है हरेला फेस्टिवल किस राज्य से संबंधित है, तो ये आपका उत्तराखंड में उत्तराखंड से संबंधित है। हरेला को उत्तराखंड में हरियाली, शांति, समृद्धि, पर्यावरण संरक्षण के त्यौहार के रूप में मनाया जाता है। यह श्रावण मास के रूप में मनाया जाता है। कुमाऊं क्षेत्र के लोग हरियाली की समृद्धि से जोड़ते हैं। साथ में हरेला को याद रखते हैं तो हरेली को भी याद रखना है। हरेली आपका छत्तीसगढ़ में मनाया जाता है, लेकिन हरेला आपका उत्तराखंड में। अगला है एयू किसका प्रतीक है, तो एयू की बात करते हैं तो गोल्ड यानी सोना का प्रतीक चिन्ह है। सोना का परमाणु संख्या 79 होता है, रासायनिक तत्व है। यह स्वाभाविक रूप से उच्च परमाणु संख्या के तत्वों में से एक है। यह एक चमकदार, घोड़ा, थोड़ा लाल पीला, घना मुलायम, लचीली और कोमल धातु है। अगला है मुसलमान किस देश से आए थे, इस प्रकार का कोई क्वेश्चन था, यानी कि मुसलमान का जो ओरिजिन था वो आपका किस देश में हुआ था, तो ये आपका सऊदी अरब ऑप्शन में दिया गया था। तो the origin of Islam are in the Arabian Peninsula in in what is now Saudi Arab, ठीक है। एक क्वेश्चन आपका आया था कि जो जीवीए था उसको सी एस ओ के द्वारा कब अपनाया गया था, तो ये आपका 2015 में अपनाया गया था, तो इसका राइट आंसर 2015 होगा। बुनियादी कीमत पर जीवीए की अवधारणा उन्नीस सौ तिरानवे में शुरू किया गया था। संयुक्त राष्ट्र की लेखा, संयुक्त राष्ट्र की राष्ट्रीय लेखा प्रणाली से संशोधन करता है और संकलन और वर्गीकरण प्रणालियों के संशोधन का एक भाग के रूप में एस एन ए दो हज़ार आठ में समान तरीकों से आगे बढ़ाई गई और इसे सी एस ओ के द्वारा 2015 में किए गए अपने आधार पर संशोधन में अपनाया गया था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हुआ है कि होली विश्व, सॉरी होली नहीं, हॉकी, हॉकी विश्व कप 2023 का शुभंकर क्या था। ठीक है, तो हॉकी विश्व कप 2023 के शुभंकर की जब हम लोग बात करते हैं तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा आपका ओली। ठीक है, ओली इसका राइट आंसर होगा। ओली की बात करेंगे तो ये दोस्तों आपका एक कछुआ की प्रजाति है, उड़ीसा के समृद्ध समुद्र जीवन और राज्य के संरक्षण प्रयासों का प्रतीक माना जाता है। ठीक है, ये ओली। इसके अलावा हॉकी विश्व कप 2023 की बात करते हैं तो इसका जो आयोजन है अपने देश भारत में ही हुआ था। भारत में पूछिएगा कहाँ पर, तो ये दोस्तों आपका ओडिशा में हुआ था। ठीक है, कब से कब तक हुआ है, तो ये आपका 13 जनवरी से लेकर 29 जनवरी 2023 तक ये चला था। कहाँ हुआ था, तो आपका उड़ीसा में दो स्टेडियम है, एक आपका बिरसा मुंडा अंतर्राष्ट्रीय हॉकी स्टेडियम है, एक आपका राउरकेला में है। ठीक है, इन दोनों जगह पर इसका आयोजन होता है। विजेता की बात करते हैं तो जर्मनी आपका विजेता बनता है, फाइनल में बेल्जियम को शूट आउट में हरा देता है। ठीक है, भुवनेश्वर राउरकेला में खेला गया था, कुल 16 टीमों ने इस टूर्नामेंट में भाग लिया था। बात करेंगे अपना देश भारत का, तो भारत अब तक कितना बार हॉकी विश्व कप जीता है, तो भारत अब तक मात्र और मात्र एक बार ही हॉकी विश्व कप है जो जीता है। सबसे ज़्यादा बार आपका पाकिस्तान जीता है, टोटल 4 बार हॉकी विश्व कप है जो कि जीता है, तो इस बात का भी ख्याल रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि चंपारण सत्याग्रह किस वर्ष हुआ था। चंपारण सत्याग्रह की बात करते हैं तो चंपारण सत्याग्रह दोस्तों आपका हुआ था 1917 में। ठीक है, तो इसका राइट आंसर आपका 1917 होगा। ये जो सत्याग्रह है महात्मा गांधी के नेतृत्व में आपका शुरू किया गया था, कहाँ, बिहार में। ठीक है, चंपारण जो जिला है आपका बिहार में ही पड़ता है। किसानों के अधिकार और उनके शोषण के खिलाफ किया गया था। ठीक है, इसको भी याद रखना है। साथ में ये महात्मा गांधी का पहला सत्याग्रह आंदोलन था। जैसा कि आपको मालूम होगा कि महात्मा जो गांधी थे आपका 1915 में आपका भारत लौटे थे, कहाँ से, दक्षिण अफ्रीका से। ठीक है, तो 1915 में लौटे, 1915-16 आपका भारत भ्रमण किया, साथ में फिर 1917 में जाकर आपका एक सत्याग्रह करते हैं जो कि चंपारण सत्याग्रह के नाम से जाना जाता है। इसके बाद भी महात्मा गांधी के द्वारा और भी बहुत सारे आंदोलन किए गए, जैसा कि खेड़ा सत्याग्रह किया गया 1918 में गुजरात के खेड़ा जिलों में किसान के कर्ज माफी के लिए। इसके बाद असहयोग आंदोलन किया गया 1920 में, 1922 तक ये चला था। ब्रिटिश शासन के खिलाफ व्यापक असहयोग का आह्वान किया था। असहयोग आंदोलन की बात करते हैं तो ये दोस्तों आपका 1 अगस्त 1920 को शुरू किया गया था। ठीक है, इसके अलावा यह आपका 12 फरवरी 1922 को वापस ले लिया गया था। क्यों ले लिया गया था? क्योंकि 4 फरवरी को आपका चौरा चौरी कांड हुआ था, ठीक है। उसके बाद महात्मा गांधी ने इस आंदोलन को वापस ले लिया था। नेक्स्ट है आपका नमक सत्याग्रह, जिसे कि हम लोग दांडी मार्च के नाम से भी जानते हैं। यह सन 1930 में हुआ था। नमक सत्याग्रह के तुरंत बाद आपका सविनय अवज्ञा आंदोलन हुआ, जिसे कि हम लोग सिविल डिसओबीडियंस मूवमेंट के नाम से जानते हैं, ठीक है। इस आंदोलन की शुरुआत 12 मार्च 1930 को होता है। गांधी जी और उनके जो अनुयायी थे साबरमती आश्रम से दांडी तक का लगभग 240 मील की पैदल यात्रा करते हैं और 6 अप्रैल 1930 को दांडी पहुंचकर नमक कानून का उल्लंघन करते हैं, ठीक है। इसके बाद भारत छोड़ो आंदोलन 1942 में क्या था, ये ब्रिटिश ये आंदोलन ब्रिटिश शासन को भारत से बाहर करने के लिए किया गया था। तो ये सभी आंदोलन आपका महात्मा गांधी जी के द्वारा ही किया गया था, जहाँ से आपके एग्जाम में प्रश्न आते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आपका है कि सन उन्नीस अठारह सौ उनतीस में भारत के किस सवर्ण गवर्नर जनरल ने सती प्रथा को खत्म करने के लिए कानून बनाया था, ठीक है। तो सती प्रथा को खत्म तो किया था लॉर्ड विलियम बेंटिक ने, लेकिन इसके पीछे जो हाथ था वो था आपका राजा राम मोहन राय का, ठीक है। राजा राम मोहन राय जी के प्रयासों से ही सती प्रथा का अंत सन उन्नीस सन अठारह सौ उनतीस में हुआ था, ठीक है। लॉर्ड विलियम बेंटिक की बात करते हैं तो ये भारत के भारत का पहला गवर्नर जनरल था जो कि अठारह सौ अट्ठाईस ईस्वी में बना था और अठारह सौ चौंतीस तक रहा था, ठीक है। इसने बहुत सारे कार्य भी किए थे, जैसा कि आपका अठारह सौ उनतीस में सती प्रथा का अंत किया था। पश्चिमी शिक्षा के पिता के रूप में भी इसे जाना जाता है। ठगी प्रथा का अंत अठारह सौ तीस में किया कर्नल स्लीमन के द्वारा। इसके अलावा मैसूर के राजा को अपदस्थ कर लिया, मैसूर पर कब्जा कर लिया। भारत का पहला गवर्नर था। 1835 में कलकत्ता में पहला मेडिकल कॉलेज खोला। रंजीत सिंह के साथ मैत्री की संधि किया, ठीक है। ये सभी चीज़ें आपके लॉर्ड विलियम बेंटिक ने किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस भारतीय राज्य में सबसे बड़ा रेल नेटवर्क है। कल पूछा गया था कि भारतीय राज्यों में भारतीय भारत में रेलवे नेटवर्क कितना किलोमीटर है, तो वो आपका अड़सठ हज़ार किलोमीटर कुछ था। लेकिन आज पूछा था किस भारतीय राज्य में सबसे बड़ा रेल नेटवर्क है, तो ये आपका उत्तर प्रदेश का है, ठीक है। आपके लिए एक होमवर्क है कि आप सर्च कर लीजिएगा, कहीं से भी कीजिएगा, कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि सबसे कम ए, सबसे कम रेलवे नेटवर्क किस राज्य का है, ठीक है। तो उत्तर प्रदेश का सबसे ज़्यादा है, नौ हज़ार सतहत्तर पॉइंट फोर फाइव किलोमीटर तक फैला हुआ है, ठीक है। और अब भारत की बात करते हैं तो विश्व स्तर पर चौथा सबसे बड़ा रेल, रेल, रेल नेटवर्क है। एक पॉइंट तीन मिलियन लोग इसमें कार्यरत हैं, पच्चीस मिलियन से अधिक लोग इसमें यात्रा करते हैं, तेरह हज़ार से अधिक ट्रेनें हैं, सात हज़ार से अधिक स्टेशन हैं, अड़सठ हज़ार किलोमीटर से अधिक की दूरी तय करती हैं, ठीक है। बाकी आप लोग बताइएगा सबसे कम रेलवे नेटवर्क किस राज्य का है, क्योंकि ये एग्जाम में प्रश्न आएगा, हम यहाँ पर लिखे नहीं हैं। नेक्स्ट आपका है कि गरीबी हटाओ का नारा निम्नलिखित में से किस पंचवर्षीय योजना के काल में दिया गया था। तो गरीबी हटाओ का नारा की बात करते हैं तो ये आपका पांचवीं पंचवर्षीय योजना के पांचवीं पंचवर्षीय योजना में दिया गया था, ठीक है। पांचवीं पंचवर्षीय योजना रोजगार बढ़ाने और गरीबी उन्मूलन यानी कि गरीबी हटाओ पर जोर दिया गया था। इसके अलावा उन्नीस सौ पचहत्तर में ही विद्युत आपूर्ति अधिनियम में संशोधन किया गया था। भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्रणाली की शुरुआत की गई थी। डीपी धर ने तैयार किया था न्यूनतम आवश्यकता कार्यक्रम एन एम एन पी इसी पंचवर्षीय योजना में शुरू किया गया था। लक्ष्य रखा गया था 4.4 का, वास्तविक विकास दर हासिल हुआ था 4.8 का। इसके अलावा उन्नीस सौ अठहत्तर में नवनिर्वाचित मोरारजी देसाई सरकार ने इस योजना को तय समय अवधि से पूर्व ही से रद्द कर दिया था, ठीक है। तो ये भी सारी चीज़ें आपको याद रखना है। साथ में पंचवर्षीय योजना का टॉपिक भी आपको ई बुक में दिया गया है, तो वहाँ भी ये सारी चीज़ें यहाँ पर लिखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अकबर की ताजपोशी कहाँ हुआ था, ठीक है। तो अकबर की ताजपोशी की जब हम लोग बात करते हैं तो ये हुआ था कलनौर में, ठीक है। अकबर की ताजपोशी के विषय में आपको बताएं तो जब आपका हुमायूं का मृत्यु हुआ पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में, तो उस समय अकबर जो था कलनौर जो कि पंजाब में पड़ता है वहाँ पर थे, तो वहीं पर इसका ताजपोशी जो कि किया गया था। चौदह फरवरी का वो दिन था, वैलेंटाइन डे का दिन था। और उस समय जब अकबर का ताजपोशी हुआ था तो वो मात्र तेरह वर्ष का ही था। और अकबर के ताजपोशी पंद्रह सौ छप्पन में होता है और पंद्रह सौ छप्पन में ही आपका एक और चीज़ होता है जो कि पानीपत के द्वितीय युद्ध के नाम से जाना जाता है, यानी कि सेकेंड पानीपत का वार होता है जो कि अकबर के नाम से लड़ा जाता है। और इसके जो संरक्षक था बैरम खां के द्वारा बैरम खां लड़ता है। आ, किसके साथ लड़ता है तो एक और था, कोई नाम याद नहीं आ पा रहा है, ठीक है, उसके साथ ही लड़ता है, वो आपका हार जाता है, ठीक है। आप लोग कमेंट हेमू था, ठीक है, हेमू था। नेक्स्ट आपका है कि तानसेन संगीत फेस्टिवल कहाँ आयोजित होता है, तो तानसेन संगीत फेस्टिवल की बात करते हैं तो ये आपका मध्य प्रदेश में आयोजित होता है। तो मध्य प्रदेश के ग्वालियर शहर में आयोजित होता है। यह फेस्टिवल भारतीय शास्त्रीय संगीत के महान संगीतकार तानसेन की स्मृति में आयोजित किया जाता है और इसे तानसेन की समाधि स्थल पर ही मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बैसाखी किस गुरु सिख किस सिख गुरु की याद में मनाया जाता है, तो इसका राइट आंसर श्री ए गुरु गोविंद सिंह होगा। बैसाखी का त्यौहार सिखों के दसवें गुरु गुरु गोविंद सिंह की याद में मनाया जाता है। तेरह अप्रैल सोलह सौ निन्यानवे को गुरु गोविंद सिंह ने खालसा पंथ की स्थापना की थी, जो सिख धर्म में एक महत्वपूर्ण घटना मानी जाती है। लेकिन बहुत सारे स्टूडेंट कह रहे थे कि एक क्वेश्चन एक क्वेश्चन और था, दोनों क्वेश्चन पे थोड़ा सा संदेह है। तो एक क्वेश्चन ये था कि गुरु नानक, जो गुरु नानक जी थे, गुरु नानक की जयंती पर कौन सा पर्व मनाया जाता है, तो अगर गुरु नानक की बात आएंगे तो ये आपका गुरु पर्व मनाया जाता है, ठीक है। तो गुरु पर्व इसका राइट आंसर होगा। लेकिन अगर बैसाखी आएगा तो गुरु गोविंद सिंह होगा। आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइएगा जो लोग एग्जाम देकर आ रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि marine acts to navigation bill 2021 जो है किस बिल को रिपील्ड किया, यानी कि निरस्त किया, ठीक है। तो जो marine acts to navigation bill है दो हज़ार इक्कीस, वो लाइट हाउस एक्ट 1927 को निरस्त किया था और इस नए कानून का उद्देश्य आधुनिक और उन्नत समुद्री नेविगेशन तकनीकों को शामिल करना और भारत की अंतर्राष्ट्रीय प्रतिबद्धताओं के साथ तालमेल बिठाना है, ठीक है। तो ये चीज़ था।
एक क्वेश्चन आपका राज्य के नीति निर्देशक तत्व से संबंधित भी आया था, क्या आया था, कथन गलत बताना था। तो जो भी कथन आपका आया होगा आशा करते हैं कि आप लोग उसे सही कर लिए होंगे, क्योंकि राज्य के नीति निर्देशक तत्वों के बारे में हम लोग बहुत बार पढ़ चुके हैं। बहुत सारे एग्जामों के एनालिसिस के दौरान भी हम लोगों ने देखा था कि राज्य का जो नीति निर्देशक जो तत्व था वो भाग चार में है, भारतीय संविधान के अनुच्छेद छत्तीस से इक्यावन में है, आयरलैंड के संविधान से लिया गया है। इसका जो उद्देश्य है न्यायपूर्ण और समानता पर आधारित समाज की स्थापना करना था। प्रमुख अनुच्छेद की बात करते हैं तो छत्तीस से राज्य की परिभाषा बताता है, सैंतीस से नीति निर्देशक तत्वों का अनुप्रयोग बताता है। उसी प्रकार अड़तीस से उनचालीस से चालीस आपका इंपॉर्टेंट है, ग्राम पंचायतों का संगठन के बारे में बताता है। चौवालीस इंपॉर्टेंट है, समान नागरिक संहिता के बारे में बताता है। पैंतालीस आपका बालकों की बालकों के लिए प्रारंभिक शिक्षा के बारे में बताता है। सैंतालीस आपका पोषण स्तर पर जीवन स्तर का उन्नयन के बारे में। इसके अलावा पचास न्यायपालिका और कार्यपालिका का पृथक्करण, इक्यावन आपका अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा का संवर्धन, ठीक है। बाकी अड़तालीस है कृषि और पशुपालन संगठन है। बाकी डीपीएसपी की बात करेंगे तो इसे आपका ये तीन भागों में बांटा गया है, ठीक है, समाजवादी, इसके अलावा बौद्धिकवादी, गांधीवादी, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें भी हैं, आप लोग बताइएगा क्या आया था क्वेश्चन। अगला है कि एवेश जो कि पक्षी है, फाइलम जो है डैश से जुड़ा हुआ है, तो इसका राइट आंसर आपका कार्डो कॉर्डेटा होगा, ठीक है। कॉर्डेटा के बारे में बात करते हैं तो कॉर्डेटा के शरीर में नोटोकॉर्ड होती है, इनके शरीर पर एक पृष्ठीय खोखली तंत्रिका रज्जु भी होती है। कॉर्डेटा के शरीर में घर्षण छिद्र होता है, इनके हृदय अधरीय होते हैं, इनके शरीर में बंद परिसंचरण तंत्र होता है। कॉर्डेट्स के शरीर में द्विपक्षीय रूप से सममित और ट्रिप्लोप्लास्टिक होते हैं। कॉर्डेटा के शरीर में अंग प्रणाली स्तर का संगठन होता है। इसके अलावा पक्षी एवेस के बारे में भी यहाँ पर दिया गया है कि पक्षियों का हल्की कंकाल संरचना मजबूत लेकिन खोखली हड्डी उन्हें उड़ने में मदद करती है। पक्षियों के रंगीन पंख उनके सबसे आकर्षक विशेषता है। पक्षी सामाजिक प्रणाली होते हैं, घोंसले बनाते हैं, क्षेत्रीय व्यवहार दिखाते हैं और प्रणय प्रसंग में संलग्न होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गैर नाशवान यानी खराब नहीं होने वाला खाद्य पदार्थ कौन सा है, नॉन पेरिशेबल। आपसे पदार्थ पूछा गया था, चार ऑप्शन दिए गए थे, उन चार ऑप्शन में से एक बताना था। ऑप्शन क्या था वो तो मुझे मालूम नहीं, लेकिन डिब्बा बंद सामान, सूखे फल, बीन्स, मक्खन, कॉफ़ी, शहद, पाउडर वाला दूध, चावल, गेहूं, चीनी, ये सभी जो आपका है वो आपका नॉन पेरिशेबल खाद्य पदार्थ होते हैं जो कि लंबे समय तक खराब नहीं होते हैं। इन्हें लंबे समय तक संग्रहित किया जा सकता है। यहाँ कुछ गैर नाशवान पदार्थ खाद्यों की सूची भी है। चावल हो गया, सूखी दाल हो गया, बीन्स हो गया, पस्ता हो गया। इसके अलावा कैन वाले खाद्य पदार्थ, नट्स, बीज, शहद, सूखी मेवे, ओट्स, पीनट बटर, नमक और चीनी, समय ये सभी आपके हैं। नेक्स्ट आपका है कि न्यूलैंड का, न्यूलैंड का नहीं, औष्टक का नियम किसने दिया था? शायद आपसे पूछा गया था। न्यूलैंड का, न्यूलैंड ने ऑक्टेव का नियम कब दिया था, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? अठारह सौ पैंसठ इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। न्यूलैंड के द्वारा दिया गया था। इस नियम के अनुसार यदि तत्वों के तत्वों को उनके परमाणु भार के अनुसार व्यवस्थित किया जाता है तो सात तत्वों के अंतराल के बाद उस उनके रासायनिक और भौतिक गुणों में समानता देखने को मिलती है। अगला क्वेश्चन पूछा गया, जवाहरलाल नेहरू मणिपुरी मणिपुर डांस एकेडमी निम्नलिखित में से किस शहर में स्थित है? ठीक है, तो जवाहरलाल नेहरू मणिपुर डांस एकेडमी की बात करते हैं तो ये दोस्तों आपका इम्फाल में स्थित है। जवाहरलाल नेहरू मणिपुरी डांस एकेडमी आपका इम्फाल शहर में स्थित है। इसके अलावा यह एकेडमी मणिपुरी नृत्य और संगीत के संरक्षण और प्रसार के लिए समर्पित है और इसे उन्नीस सौ चौवन में स्थापित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था पांडुचेरी से संबंधित आया था कि पांडुचेरी कितने राज्यों से लगता है, तो तीन राज्यों से लगता है। लेकिन क्वेश्चन थोड़ा सा अलग पूछा गया था कि पांडुचेरी जो तीन अलग अलग राज्यों में फैला हुआ है, जैसा कि आपका तमिलनाडु में है, ठीक है, अलग अलग राज्यों में फैला हुआ है, ठीक है। तो पूछा था कि कौन सा जगह है जो कि श्रीलंका से सटा हुआ है, तो कराईकल इसका राइट आंसर था। बाकी क्या एग्जैक्ट क्वेश्चन पूछा गया था आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा कि वर्तमान में सीजीए कौन है। सीजीए की बात करेंगे तो कंट्रोलर जनरल ऑफ अकाउंट्स अगर पूछा गया होगा तो वर्तमान में एस एस दुबे हैं, लेकिन बहुत सारे स्टूडेंट का कहना था केग पूछा गया था, तो केग अगर पूछा गया होगा नहीं कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल, तो गिरीश चंद्र मुर्मू इसका राइट आंसर होगा। आप लोग बताइएगा क्या पूछा गया था, दोनों इंपॉर्टेंट है आपके आगामी शिफ्टों के लिए, ठीक है। गिरीश चंद्र मुर्मू आठ अगस्त दो हज़ार बाईस को इस पद पर कार्यभार संभाला था। एक क्वेश्चन आपका राष्ट्रीय आय से संबंधित भी आया था। राष्ट्रीय आय से संबंधित आपसे संबंधित कथन टाइप के प्रश्न पूछे गए थे कि राष्ट्रीय आय का पहला वैज्ञानिक विधि किसने दिया या प्रथम आधिकारिक प्रयास किसने किया, ये सारी चीज़ें आपके कथन में लिखा गया था। तो राष्ट्रीय आय की बात करते हैं यानी नेशनल इनकम, तो किसी देश की आर्थिक स्थिति का एक महत्वपूर्ण सूचक है। यह एक वित्तीय वर्ष में उत्पादित सभी वस्तुओं और सेवाओं के कुल मौद्रिक मूल्य को दर्शाता है। इसके अलावा राष्ट्रीय आय का पहला वैज्ञानिक विधि अगर आपसे पूछा गया होगा तो ये दादा भाई नौरोजी ने दिया था, अठारह सौ सड़सठ से अड़सठ में क्या था। उन्हें उन्होंने भारत की राष्ट्रीय आय का अनुमान लगाया और प्रति व्यक्ति आय बीस रुपये होने का अनुमान लगाया था। लेकिन प्रथम आधिकारिक प्रयास की बात करेंगे तो पीसी महालनोबिस, जिसे कि भारतीय सांख्यिकी का जनक माना जाता है, उन्नीस सौ पचास में नेशनल सैंपल सर्वे की स्थापना की थी। सांख्यिकी गतिविधियों के समन्वय के लिए केंद्रीय संगठन की स्थापना भी इन्होंने किया था, ठीक है।